विदिशा जीले में तीन युवको द्वारा अवेद रूप से सहाट किलो गांजा राइसेन साची के रास्ते विदिशा लाया जा रहा था जिसमें मुखबीर की सूशना पर पुलिस ने आरोपियों को पकड़ने में सफलता हासिल की है कोतवाली पुलिस ने आज वाहन क्रमांक MP09 CB6750 को रोग कर तलाशी ली जिसमें तीन युवको द्वारा अवेद रूप से सहाट किलो गांजा राइसेन साची के रास्ते विदिशा लाया जा रहा था गाड़ी की तलाशी में सीट के नीचे और आइसपास की छोटे छोटे पेकेट में गांजा छुपा कर रखा गया था मुखबीर की सूशना पर पुलिस ने विदिशा के नीम ताल निवासी, खिलान सिह राजपूत, डंडापुरा निवासी, सोनु धाकड और राइसे निवासी मुन्ना कुश्वाहा को गिरफतार किया है उनके खिलाफ NDPS Act के तहट कारवाही की जा रही है जब तक आंजे की कीमत 6 लाग बताई गई खिलासे की जानकारी प्रेस कॉन्फरेस के जरिये दी विदिशा से आशिस सहले की रिपोर्ट सब्सक्राइब चलाई जा रहा था तो साची से उधे की रिए आते समय एक मारूती MP09 कि सीवी 6750 का गाड़ी संदिक नजर आई जिसको गहरावंदी करके रेट किया रहा और उसमें बैठे वेक्तियों को उतार के पूश्टाच की गई तो उसमें 60 किलो गाज़ा बहाल के अंदर पाये गया और जो अलग-अलग पैकेट्स में गाड़ी में छुपा के रखा गया था और इसमें फिलांसी, सोनुदाकर और मुन्ना कुश्वा ये तीन वेक्ति के आधिपद से गाड़ी में मिला जिसको पुलिस के हिरासत में लेके आये गया और NDPS के तहट अबेद गाज़ा रखने पर से कारवाई की गई है और इन से पूस्टाश की जा रही है और इनके किरे करने वाले सुत्रों से भी ग्यान पूस्टाश करके अंडर इंवेस्टिकिश्वा इसमें खिलांसी जो है नीमताल बिदीशा, सोनुदाकर, डंड़पुरा बिदीशा और मुन्ना कुश्वा जो है ये मड़ईपुरा र चुपा के रखाते हैं मारुति शुट्री की वहान MP09, CB6750 में इन्होंने पैकेट्स अरल अलग करके सिर्ट के साइड में ऐसे छुपा के रखाते हैं किसी की नजर उस पर नहीं पड़े ये शाची तरफ से आ रही थी गड़ी और उदेगरी रोन पर पकड़ा ये अब इसे पूस्ताच की जा रही है गैन पूस्ताच की जा रही है किस विक्ति वो बैशने के लिए विक्रे कंदे के लिए ये वो कर रहे हैं हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें